हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का सिनॉप्सिस आईएएस में। मैं डॉक्टर मोहम्मद जिया। ये हमारे मध्यकालीन भारत के इतिहास का तेरहवां वीडियो। पिछले वीडियो में हमने देखा अकबर के बारे में, हमने देखा अकबर की धार्मिक नीति, उसकी राजपूत नीति और किस तरीके से उसने विभिन्न सैन्य अभियान चलाकर भारत के विभिन्न हिस्सों को मुगल साम्राज्य के अधीन वो लेके आया। आज हम उसी के आगे देखेंगे कि क्या था अकबर का प्रशासन। सर्वप्रथम अकबर ने जो पूरी परियोजना, पूरी योजना जो थी उसको चार प्रमुख विभागों में वर्गीकृत किया था। पहला था केंद्रीकृत सरकार, प्रांतीय सरकार, सैन्य विभाग और वित्तीय विभाग। इन चारों में उसने अपने पूरा जो उसका प्रशासन था उसको विभाजित कर रखा था। हम केंद्रीय सरकार की यदि बात करें तो उन सब का जो केंद्र बिंदु था, इस पूरे उसका जो केंद्र बिंदु था वो अकबर था। सारे सारे कार्यालय, सारे अधिकारी उसके अधीन थे। कार्यभार को कम करने के लिए उसने विभिन्न तरीकों से अधिकारियों को उनके कार्यों और लक्ष्यों को वितरित किया हुआ था। यहाँ समझने वाली बात यह है कि ये एक तरीके से विकेंद्रीकृत जो प्रशासनिक व्यवस्था है, ये उसका एक सबसे पुराना उदाहरण आप कह सकते हैं मध्यकालीन भारत के इतिहास में, क्योंकि जिन लोगों के पास लोक प्रशासन जो है वो ऑप्शनल सब्जेक्ट होगा, वो ये जानते होंगे कि जब उन्हें भारत के भारत की प्रशासनिक व्यवस्था को पढ़ना होता है तो सर्वप्रथम वो कौटिल्य के अर्थशास्त्र को पढ़ते हैं, उसके बाद जो है वो अकबर का प्रशासन पढ़ा जाता है और फिर ब्रिटिश साम्राज्य का। तो दो मुख्य सलाहकार जो थे वो थे वकील और दीवान अकबर के प्रशासन में। सम्राट के मुख्य सलाहकार को वकील कहा गया और दीवान जो थे वो भी दो श्रेणियों के थे, एक था मनसबदार, दूसरा था मीर बख्शी। मनसबदार वो था जिसे ऑडिट करने की या जो एक तरीके से आप इसे वित्तीय लोकपाल आप कह सकते हैं, जो कि सारी चीज़ों की जांच करता था और वित्त को नियंत्रित करता था। मीर बख्शी जो था वो वरिष्ठ अधिकारियों को भुगतान करने के लिए तो जो आ, कहना चाहिए वेतन देने का काम था वो मीर बख्शी का था, और मनसबदार जो थे वो एक तरीके से आप उन्हें वित्तीय विभाग का प्रमुख मान सकते हैं। उसके अलावा जो मुख्य अधिकारी थे जिसमें थे सदर सदर, उन्हें धार्मिक सलाहकार के प्रमुख के रूप में तैनात किया गया था, जिसका कार्य धार्मिक एकता बनाए रखना था। खाने समन जो थे या खाने सामान जो थे उन्हें शीर्षक से पता चलता है कि वो शाही भंडार के प्रभारी थे। तो जैसे कोई भी सामाजिक समारोह होता था, महल के अंदर के जो अंदरूनी हिस्सों की जो आंतरिक व्यवस्था थी उसकी जो जिम्मेदारी थी वो खाने समन पर थी। मुहातब जो था वो शाही काउंसलर की तरह था, जैसे जो नैतिकता की या संस्कृति का प्रभारी था। कोतवाल, खुफिया और डाक विभाग का प्रमुख था। आज भी कोतवाली जो शब्द है वो प्रमुखतः जो हिंदी भाषी हमारे क्षेत्र हैं, वहाँ पे आप उनको देख सकते हैं। प्रांतीय प्रशासन की यदि हम बात करें तो अकबर के प्रशासन के तहत राज्य को बिना किसी समस्या से प्रशासन मतलब एक, एक जो पूरा साम्राज्य था, जो पूरा मुगल साम्राज्य था, उसको पंद्रह सूबों में विभाजित किया गया था। इसमें ये पंद्रह सूबे कौन कौन से थे? इलाहाबाद, आगरा, अवध, अजमेर, अहमदाबाद, बिहार, बंगाल, दिल्ली, काबुल, लाहौर, मुल्तान, मुल्का, खानदेश, बिरार और अहमदनगर। तो अब आप ये देख सकते हैं कि मुल्तान, काबुल से लेके बंगाल, बिहार और इधर नीचे बिरार और अहमदनगर तक जो थे वो मुगल साम्राज्य का हिस्सा थे। इन्हीं सूबों में विभिन्न अधिकारी थे जो कि सभी गतिविधियों को, सारे कार्यों को पूरा करते थे, सबके ये अधिकारी थे। जैसे सूबेदार जो था वो प्रांतीय विकास के का प्रभारी था। दीवान उसे जो वित्तीय और विधेयक के जो मामले थे वो देखता था और प्रांतीय अधिकारियों को भुगतान देने का कार्यभार भी दीवान के पास ही था। काजी, स्थानीय न्यायाधीश, जो छोटी न्यायपालिका, जो एक तरीके से हमारी जो अदालतें हैं, जिस तरीके से हम देखते हैं कि ज़िला स्तर पे जो है अदालतें होती हैं, उस तरीके का एक जो है अदालत, एक न्यायपालिका, एक न्याय व्यवस्था जो है वो बनाई गई थी। कोतवाल राज्य स्तर पर कानून की व्यवस्था और उसकी स्थिति का जिम्मेदार था। मीर बख्श स्थानीय करों और राज्य कल्याण के लिए राजस्व संग्रह का प्रभारी था। वक्र नावज गुप्तचर और जासूसी सेवाओं से संबंधित। तो हर विभाग के लिए एक अधिकारी और उस अधिकारी का एक निश्चित कार्य, ये जो था ये अकबर का जो है वो प्रशासन था। मुख्यतः जो अकबर की प्रशासनिक व्यवस्था, जो सैन्य प्रशासन अकबर ने चलाया, जिसे मनसबदारी कहा गया, तो मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत इसी दौर में होती है। हर अधिकारी को एक रैंक सौंपा गया था जिसे मनसब कहा जाता था। विद्वानों से लेके जो है राजकुमारों तक जो है वो कई उच्च इस तरीके से जो स्तर जो है, रैंक जो है वो उनको विभाजित की जाती थी। इनमें दो तरीके के थे, एक था ज़ात और दूसरा था सवार। ज़ात व्यक्तिगत होता था और ये किसी व्यक्ति की व्यक्तिगत स्थिति को निर्धारित करता था। सवार उस व्यक्ति की घुड़सवार सेना की संख्या थी जिसका रखरखाव उसे करना आवश्यक था। सभी जितनी भी इस, और कम से कम हर जो कहना चाहिए सैनिक था या जो हर मनसब था, तो कम से कम दो घोड़ों को तो रख रखाव करना पड़ता था। जितनी भी नियुक्तियाँ थी, पदोन्नति थी, बर्खास्तगी थी, सीधे सम्राट द्वारा की जाती थी। तो इसमें जो प्रशासनिक अधिकारी थे उनका कोई लेन देन नहीं था। मनसबदारों के अधीन जो सेना थी, उसके सेना के अधिकारियों ने सैनिकों को और जो अधिकारी थे उनको ये देखना पड़ता था कि सैनिकों को समय पर वेतन मिल रहा है कि नहीं, जो घायल सैनिक हैं उनका ठीक से ख्याल रखा नहीं जा रहा है, उनका जो मुफ्त राशन जो था, मुफ्त राशन जो था वो देना, ये भी उनके एक तरीके से वेतन का हिस्सा था। और हर सैनिक की जो स्वास्थ्य जांच थी वो नियमित तौर पे होती थी और जो योग्य सैनिक होते थे उनको पुरस्कृत करना, ये सारी चीज़ें जो है ये इस मनसबदारी का हिस्सा थी। वित्तीय प्रशासन को यदि हम देखें तो किसी भी दौर में जब तक भारत एक आज़ाद मुल्क नहीं हो गया तब तक आय, जो सरकारी आय थी, चाहे वो सरकार किसी की भी हो, प्रशासन कोई भी हो, मुगलों का हो चाहे अंग्रेज़ों का हो, भूमि से जो आय अर्जित हो रही थी वो हमेशा से मुख्य स्रोत रहा है। मुख्य अधिकारी जिसने इस प्रक्रिया की देखभाल की और ये अधिकारी जो थे वो राजा टोडरमल थे। इन्हें वित्तीय मामलों में उत्कृष्टता हासिल थी। और यहाँ तक कि अगर आपको एक इसमें थोड़ा सा एक चीज़ मैं और बताऊँ कि शेरशाह सूरी के वित्तीय अधिकारी भी राजा टोडरमल थे। तो हम शेरशाह सूरी के वित्तीय जो भी उसकी व्यवस्था थी, वित्त व्यवस्था थी, प्रशासनिक व्यवस्था थी, हम उसको पढ़ते हैं। और उस उनके जो मुख्य सलाहकारों में से एक राजा टोडरमल थे, वो अकबर के भी जो है वो वित्तीय अधिकारी थे। तो ये जो बीघा मापन की जो विचार जो है, जो बीघा बीघा से जो हम ज़मीन को नापते हैं, ये ये राजा टोडरमल का दिया हुआ है। उन्होंने क्या किया था, उन्होंने जो भूमि है उसे चार भागों में वर्गीकृत किया। पहली थी पोलज, जिसमें पूरे साल खेती थी और समृद्ध फसल देती थी। परौती, जिसकी उर्वरता को पुनः प्राप्त करने के लिए कम से कम दो वर्ष तक एक कटाई के बाद भूमि को खाली छोड़ना पड़ता था। छाछर एक फसल के लिए उपयोग होती थी, फिर चार पाँच साल तक उसे परती या उसे जो है खाली छोड़ना पड़ता था। और बंजर जो भूमि खेती योग्य नहीं थी। किसानों को जो है वो बहुत सारे मुआवजे दिए जाते थे। यदि सूखे की स्थिति हो गई या बाढ़ की स्थिति हो गई, किसी प्रकार की प्राकृतिक आपदा आती थी तो उनके कर हटा दिए जाते थे, उनको मुआवजे दिए जाते थे। और इसके बदले किसान को आम दिनों में, मतलब जब उसकी फसल के ऊपर कोई प्राकृतिक आपदा नहीं है, उन दिनों में उसे अपने पूरे उपज का एक तिहाई हिस्सा जो है वो सरकार को देना पड़ता था। तो ये थी अकबर की व्यवस्था। अकबर के बारे में एक और चीज़ जो मुख्यतः परीक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण है, वो है अकबर के नवरत्न। आप राजा टोडरमल, मुल्ला दो प्याजा, फ़कीर रजीउद्दीन, अब्दुल रहीम खान खाना, बीरबल, मियाँ तानसेन, अबू फजल, फैजी, राजा मानसिंह, ये सारे जो हैं ये कुछ टाइपिंग कुछ मिस्टेक्स हुई हैं और I am really apologies from our side, और अगली बार होपफुली इन चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा। तो कुछ टाइपिंग मिस्टेक्स हैं, प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि कई बार <clears throat> जो है ये हो जाता है। सो, तो इसमें मुल्ला दो प्याजा हैं और नीचे फ़कीर फ़कीर रज़ीउद्दीन है। अब्दुल रहीम खान खाना, राजा बीरबल, अबू फजल फैज़ी और राजा मान सिंह। राजा टोडरमल की यदि हम बात करें तो वो अकबर के शासनकाल के दौरान उनके वित्त मंत्री थे। उनके नवरत्नों में से एक थे। उन्होंने मानक, भार और माप, भूमि सर्वेक्षण, निपटान प्रणाली, राजस्व और जिलों में अधिकारियों की शुरुआत की। पटवारी द्वारा रखरखाव की इस प्रणाली का उपयोग अभी भी भारतीय उपमहाद्वीप में किया जाता है और इसी व्यवस्था को ही जैसे आप जो ग्रामीण क्षेत्र से जो संबंध रखते होंगे जो छात्र, वो बहुत अच्छे से समझते होंगे कि ग्रामीण क्षेत्र में जब भी भूमि से संबंधित कोई भी कार्य है तो उसमें पटवारी की क्या भूमिका है। और यूँ भी क्योंकि आप प्रशासनिक व्यवस्था में जाने वाले हैं तो प्रशासनिक व्यवस्था में भी पटवारी जो है बड़ा ही महत्वपूर्ण हो जाता है जब भू राजस्व की बात आती है। और तो वहाँ पे इसी ये रख रखा ये जो पटवारी द्वारा रख रखाव का जो है वो शुरुआत यहीं से होती है, राजा टोडरमल के से होती है और इसी को ब्रिटिश सरकार ने भी अपनाया। चाहे अब भारतीय उपमहाद्वीप लिखने का जो तात्पर्य था वो ये था कि यदि आप पाकिस्तान में भी देखेंगे तो वहाँ भी यही व्यवस्था थोड़ी बहुत बदलाव के साथ आज भी जारी है। अब्दुल रहीम खान खाना बैरम खान जो कि अकबर के भरोसेमंद संरक्षक थे शुरुआत में, उनके पुत्र थे और उनको अपनी उर्दू दोहों और ज्योतिष पर लिखी पुस्तकों के लिए जाना जाता है। उन्हें बाबर का जो संस्मरण है बाबरनामा, उसका चुगताई तुर्की भाषा में आ, से फारसी में अनुवाद करने के लिए भी जाना जाता है। मुल्ला दो मुल्ला दो प्याजा, ये फिर ये मुल्ला दो प्याजा जो हैं वो अकबर के सलाहकार के रूप में थे। फ़कीर रज़ीउद्दीन सूफी फ़कीर भी थे, सलाहकार भी थे और धार्मिक मामलों में सलाह देते थे। तानसेन रामतनु उनका नाम था, जन्म नाम था और शुरू में वो स्वामी हरिदास के शिष्य थे और बाद में उन्हें उन्होंने हज़रत मोहम्मद गौस से संगीत सीखा। अकबर के दरबार के एक संगीतकार और उनका महाकाव्य जो है ध्रुपद रचनाओं के लिए याद किया जाता है। उन्होंने नए रागों के साथ साथ संगीत पर दो शास्त्रीय किताबें भी लिखी हैं, जैसे एक थी एक थी श्री गणेश स्तोत्र और दूसरी संगीत सार। तो ये तानसेन के बारे में था।
उसके बाद अबुल फजल इब्न मुबारक, इनका अब अबू अल फजल इब्न मुबारक जो है इनका असल नाम था और अकबरनामा और आईन अकबरी के लिए जो है उन्हें जाना जाता है। आ, उनका एक और महत्वपूर्ण जो योगदान था कि उन्होंने संस्कृत भाषा फारसी भाषा में बाइबल का अनुवाद किया। उसके बाद थे फैज़ी, उनके भाई थे और उनका जो फैज़ी जो है वो उनका नाम था जिससे वो कवि जो है वो थे और कविताएँ लिखते थे। और उन्होंने अकबर ने उन्हें जो मलिक शौरा, शौरा उर्दू में या फ़ारसी में जो शायर हैं उनके, उसके बहुवचन का बहुवचन को कहा जाता है। और उन्हें मालिक शौरा मतलब जो दरबारी कवि थे, जो सबसे महत्वपूर्ण उनका जो योगदान था वो था कि उन्होंने लीलावती, जो कि भास्कराचार्य द्वारा संस्कृत का कार्य था, उसका फारसी में अनुवाद किया था। तो गणित के कार्य, गणित का कार्य वो जो संस्कृत में लिखा गया हो उसका फारसी अनुवाद ये फैज़ी ने किया था। तो ये थे अकबर के नवरत्न। फिर आते हैं राजा बीरबल, और उन्होंने दरबार के विदूषक की जो है वो भूमिका निभाई। असल नाम महेश दास था और बीरबल नाम जो है अकबर ने उन्हें दिया था। अकबर महान के मुग़ल दरबार में वे एक महान गायक और कवि भी थे और वे संस्कृत, फारसी और हिंदी भाषा में पारंगत थे। तो ये थे अकबर के नवरत्न, अकबर का प्रशासन, प्रशासनिक व्यवस्था और बाकी चीज़ें। इसके बाद जो है हम आगे के मुग़ल शासकों को देखेंगे आने वाले वीडियोज़ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, क्योंकि कोरोना अभी भी गया नहीं है। तो stay safe, stay healthy, thank you so much.